नमस्कार, मैं हूं Dr. Annapurna Singh और आज मैं बात करूंगी Inspire fellowship की, ये क्या होती है और इसकी डेट्स आई हुई हैं, तो आप कैसे इसको अप्लाई कर सकते हैं। So let's check it out now. But उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसे कई वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो पसंद आए तो गुरु दक्षिणा के तौर पे कम से कम तीन और दोस्तों को जरूर शेयर करें। तो इंस्पायर जो fellowship होती है, फुल फॉर्म है innovation in science pursued for inspired research, और इसकी डेट्स आ गई। इंस्पायर के fellowship की कई कैटेगरीज होती हैं, पर the call for inviting applications under Inspire scholarship S H E 2024 has been open from September 1st 2024 to 15th of October 2024 till 23:59 hours, मतलब कि 15 अक्टूबर को रात को 12 बजे तक ही ये एप्लीकेशन लाइंस खुली हैं। और अप्लाई करने के लिए पहले आपको यहाँ पर अपना साइन इन करना होगा। न्यू यूजर हैं तो रजिस्टर कीजिए, यहाँ पर अपना प्रोफाइल बनाइए और उसके बाद आप लॉग इन कीजिए और उसके बाद आपको scholarships की लिस्ट आएगी जो खुली हुई है, वहां पर आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, पर इसके पहले मैं एक और चीज आपको दिखाना चाहती हूँ। यहाँ पर है Inspire fellowship के बारे में है कि कई कैटेगरीज होती हैं। Innovation in science pursuit for inspired research is an innovative program sponsored and managed by the Department of Science and Technology for attraction of talent to science. So science subjects के लिए ही होती है ये। और इसकी कैटेगरीज क्या है यहाँ देख लेते हैं। Inspire component details, scheme component में इंस्पायर इंटर्नशिप जो होती है, top 1% students in class 10 boards, target, target group है 16 to 17 years age, target number है 50,000, तो 50,000 स्टूडेंट्स को ये मिल सकती है जो टॉप 1% स्टूडेंट्स होते हैं क्लास 10th में। और इसका एम है to expose students to joys of creative science during 5 day camps through lectures by experts, innovative experiments etcetera. तो ये 5 दिन का कैंप होगा जिसको, जिसमें कि इन स्टूडेंट्स को इन्विटेशन मिलेगा और ऐसे 50,000 स्टूडेंट्स को इन्वाइट किया जाएगा इसी स्कीम के तहत। और जो स्कॉलरशिप मैंने अभी बताई जिसकी एप्लीकेशन लाइंस खुली हैं वो है scholarship for higher education S H E, और ये सारा एप्लीकेशन ऑनलाइन होता है। तो top 1% students in class 12 boards plus top 10,000 performers in I I T, J E E plus other national exams. तो 10,000 परफॉर्मर्स जो आई आई टी, जे ई ई या दूसरे नेशनल एग्जाम्स में हैं साइंस से रिलेटेड, और टॉप 1% स्टूडेंट जो क्लास 12th के हैं, उन सब के लिए ये एप्लीकेशन लाइन है, ये एप्लीकेशन है। और एज ग्रुप है 17 से 22 साल और टोटल 12,000 स्टूडेंट्स को मिल सकती है। तो उसमें आप भी एक लकी हो सकते हैं। लाइंस खुली हुई हैं, आप अप्लाई कीजिए। और थोड़ा बता दूं इसके बारे में, to encourage meritorious students to study BSc and MSc Basic and Natural Sciences by providing scholarship rupees 60,000 per annum and mentorship grant rupees 20,000 per annum. इसके अलावा Inspire fellowship होती है, Inspire She Scholars with 70% marks in MSc plus MSc toppers with minimum 70% marks. तो इसमें से जो जो स्कॉलर्स निकल के आए हैं और अगर वो एमएससी में सेवेंटी परसेंट मार्क्स ले आते हैं तो वो, या फिर नॉर्मली भी एमएससी में जो टॉपर्स होते हैं या seventy percent marks and above जिनके आए हैं वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। टारगेट टारगेट ग्रुप है बाईस से सत्ताईस साल। टोटल नंबर है one thousand to encourage students to pursue PhD in areas of science and technology, medicine, agriculture, pharmacy and veterinary sciences. तो ये होता है अगर आपने मास्टर्स में टॉप किया है या टॉप या सेवेंटी परसेंट से अबव आपको मास्टर्स में है तो लगभग एक हजार स्कॉलरशिप्स ऐसी बांटी जाएंगी जिसमें पीएचडी के लिए पूरा खर्चा वहन किया जाएगा। जो भी पीएचडी के लिए एक अमाउंट रखा गया कि पीएचडी स्कॉलर्स को इतना होना चाहिए, इतना मिलना चाहिए, वो सब आपको मिलेगा। तो ये बहुत ही अच्छा मौका है। अगर आप एमएससी में सेवेंटी प्लस परसेंट या अबव आपको मिले हैं तो आपको मिल सकती है स्कॉलरशिप, और फिर पीएचडी में आपको बहुत सारे पैसे मिलेंगे हर महीने, तो किसी और स्कॉलरशिप पर डिपेंड नहीं करना पड़ेगा। और इंस्पायर फैकल्टी फेलोशिप के लिए जो एलिजिबिलिटी है वो होती है पीएचडी, आप पीएचडी होने चाहिए, आपकी एज ग्रुप सत्ताईस से बत्तीस साल होने चाहिए, और ऐसे सौ स्कॉलरशिप्स, ऐसे सौ फेलोशिप्स अवार्ड की जाएंगी। एम है to encourage young researchers to continue research in areas of science and technology, medicine, agriculture, pharmacy and veterinary sciences. ठीक है, और इंस्पायर ये जो मैंने अभी आपको बताया scholarship for higher education S H E, ये इसकी डेट्स पंद्रह अक्टूबर तक है डेडलाइन, तो पंद्रह अक्टूबर को रात बारह बजे से पहले पहले आप अप्लाई कर लीजिए। और इंस्पायर स्कीम का implementation, implementation of Inspire scheme is a fully automated process through Inspire web portal. Link for Inspire web portal is this, जो कि मैंने अभी आपको खोल के दिखाया भी था, वही लिंक है इसके लिए। और यहाँ पर ये आ रहा है आपको कुछ, कुछ the call for inviting applications under Inspire, और इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, register here, new user account बनाइए और फिर एक एक करके आप अप्लाई, एप्लीकेशन का एक एक पन्ना खुलता जाएगा, आप अप्लाई कीजिए। फॉर्म्स वगैरह जो सबमिट करने होंगे या जो डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा वो पीडीएफ फॉर्म में होगा, तो वो सारा ऑनलाइन होगा, तो आप वैसे कर लीजिए। कोई शक हो, कोई doubt, let me know in the comments below. Thank you. जय हिंद, जय भारत। और गुरुदक्षिणा के तौर पे कम से कम तीन और दोस्तों और व्हाट्सएप ग्रुप्स में ये इन्फॉर्मेशन जरूर पास ऑन, जरूर पास ऑन कीजिए। Thank you.